जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। साथियों, आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि NDA क्या होता है और आप इसे कैसे Join कर सकते हैं, यानी कि NDA में भर्ती होने के बाद आपको कौन सी पोस्ट मिलती है, आपको कौन सी रैंक दी जाती है और इसमें आपको क्या काम करना होता है। तो हम आपको NDA के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं और इसमें जो गर्ल्स की भर्ती होती है उसके बारे में भी हम आपको बताने वाले हैं कि आप इसमें कैसे Join कर सकती हैं एज अ गर्ल्स और एज अ बॉयज़। तो इन सभी की जानकारी आपको आज की वीडियो में मिलने वाली है। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले जान लेते हैं कि NDA क्या होता है। साथियों, NDA का पूरा नाम नेशनल डिफेंस एकेडमी है, यानी कि राष्ट्रीय रक्षा एकेडमी। इसके द्वारा आपको भारत की तीनों सेनाओं यानी कि Indian army, Indian air force और इंडियन नेवी में शामिल होने का मौका मिलता है। NDA के थ्रू आपको सीधे Indian army, Indian air force और इंडियन नेवी में सीधे ऑफिसर बन सकते हैं और इसमें आपको ऑफिसर यानी कि लेफ्टिनेंट लेवल की रैंक दी जाती है। और जो NDA का मुख्यालय यानी कि इसका हेड ऑफिस है वो पुणे में स्थित है। तो ये NDA का थोड़ा इंट्रोडक्शन है। इसके बाद बात करते हैं कि आप इसे कैसे Join कर सकते हैं और यदि आप गर्ल्स कैंडिडेट हैं तो भी आप इसे कैसे Join कर सकते हैं। तो इसमें देख लेते हैं कि जो इसमें गर्ल्स की भर्ती है वो कब से शुरू की गई है। साथियों, जो इसकी NDA की भर्ती होती है वो एक साल में दो बार आयोजित की जाती है। इसमें सबसे पहले आपको इसका ऑनलाइन फॉर्म भरना होता है और उसके बाद आपका रिटन एग्ज़ाम लिया जाता है। जब आपका रिटन एग्ज़ाम हो जाता है तो जो भी कैंडिडेट उस एग्ज़ाम को पास करते हैं उसके बाद उन्हें इंटरव्यू में बुलाया जाता है, जो कि पाँच दिन तक आपका इंटरव्यू चलता है, जिसका नाम है SSB Interview. अगर आप उसके बारे में भी जानना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा। हमने उसकी अलग से एक वीडियो बना रखी है जिसमें आपको इंटरव्यू के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो जब आप इसके इंटरव्यू को क्वालिफाई कर लेते हैं तो उसके बाद आपका सिलेक्शन इसमें हो जाता है। और जो NDA का एग्ज़ाम होता है वो हर साल यूपीएससी के द्वारा आयोजित कराया जाता है, जिसमें हर साल लाखों कैंडिडेट शामिल होते हैं। तो साथियों, इसके बाद बात करते हैं इसमें योग्यता की, यानी कि इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होता है इसके फॉर्म को भरने का और इसके एग्ज़ाम को देने का। तो सबसे पहले यदि इसके एज लिमिट की बात करें तो इसमें जो आपकी एज है वो साढ़े सोलह से साढ़े उन्नीस साल के बीच होनी चाहिए, चाहे आप मेल कैंडिडेट हों या फिर फीमेल कैंडिडेट हों। आपकी जो एज है वो साढ़े सोलह से साढ़े उन्नीस साल के बीच होनी चाहिए, तभी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद बात करें इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो यदि आपने किसी भी स्ट्रीम से ट्वेल्थ पास कर रखी है तो आप इसके फॉर्म को भरने के लिए एलिजिबल हैं। और इसी के साथ जो भी कैंडिडेट्स इस साल ट्वेल्थ में हैं यानी कि ट्वेल्थ क्लास में पढ़ रहे हैं, वे भी इसके एग्ज़ाम को दे सकते हैं। इसके बाद बात करते हैं इसमें सब्जेक्ट वाइज क्वालिफिकेशन की।
तो यदि आप आर्मी विंग के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास चाहे ट्वेल्थ में कोई से भी सब्जेक्ट्स हों, आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन यदि आप एयरफोर्स या फिर नेवी विंग के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास ट्वेल्थ में फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स सब्जेक्ट ज़रूर होने चाहिए, तभी आप इसमें एलिजिबल हो सकते हैं। तो इन चीज़ों का भी आपको ध्यान रखना है। दोस्तों, इसके बाद बात करें इसमें हाइट की, तो इसमें फीमेल कैंडिडेट की हाइट एक सौ बावन सेंटीमीटर होनी चाहिए, तभी आप इसमें एलिजिबल हैं, तभी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। साथियों, अब बात करते हैं इसमें इसकी अप्लाई डेट की, यानी कि इसके फॉर्म को अप्लाई आप कब से कब तक कर सकते हैं। तो NDA exam सेकंड 2022 की जो डेट है वो 18 मई 2022 से 14 जून 2022 तक रखी गई है। आप 18 मई के बाद इसके फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और 14 जून से पहले आपको इसके फॉर्म को अप्लाई करना होगा और इसकी फ़ीस जमा करनी होगी। तो इसीलिए टाइम रहते आप इसके फॉर्म को ज़रूर भरिए। साथियों, इसका अप्लाई करने का लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा देंगे और हमने अलग से वीडियो में बताया हुआ है कि आप अपने मोबाइल फ़ोन से भी इसके फॉर्म को कैसे भर सकते हैं। तो यदि आपने उस वीडियो को अभी तक जाकर नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। इसके बाद यदि बात करें इसके एग्ज़ाम पैटर्न यानी कि सिलेबस की, तो वो भी एक बार देख लेते हैं। अगर बात करें इसके एग्ज़ाम डेट की, तो 6 सितंबर 2022 को इसका एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा। तो 6 सितंबर तक आपको इसकी तैयारी करनी होगी। साथियों, इसके अगर एग्ज़ाम की बात करें तो इसमें दो पेपर होते हैं। सबसे पहला जो पेपर होता है आपका मैथमेटिक्स का होता है, जिसमें आपको ढाई घंटे का समय दिया जाता है। इसमें 120 क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो कि आपको ढाई घंटे में कंप्लीट करने होते हैं और इसके लिए आपको 300 मार्क्स दिए जाते हैं। तो ये आपका मैथमेटिक्स का एग्ज़ाम होता है। इसके बाद जो आपका पेपर सेकंड होता है वो भी आपका उसी दिन लिया जाता है, वो होता है जनरल एबिलिटी टेस्ट का। जनरल एबिलिटी टेस्ट में यानी कि गेट एग्ज़ाम में आपसे 150 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसके लिए भी आपको ढाई घंटे का समय दिया जाता है। और ये जो आपका जनरल एबिलिटी टेस्ट का एग्ज़ाम होता है ये आपका 600 नंबरों का होता है। तो इस तरह कुल मिलाकर आपका जो एग्ज़ाम है ये दोनों एग्ज़ाम 900 नंबर के हो जाते हैं और इन्हीं के बाद आपकी मेरिट बनती है। तो ये आपका एग्ज़ाम पैटर्न है कि आपका एग्ज़ाम पैटर्न किस तरह का रहता है। जब आप इसे क्वालिफाई कर लेते हैं तभी आप इसके एसएसबी इंटरव्यू में जा सकते हैं, तभी आप इसके एसएसबी इंटरव्यू में एलिजिबल हो सकते हैं। तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। और एक और ख़ास बात मैं आपको बता दूं, यानी कि जो आपका मैथमेटिक्स का एग्ज़ाम पेपर फर्स्ट होता है, जब आप मैथमेटिक्स एग्ज़ाम को क्वालिफाई यानी कि 25% नंबरों के साथ पास कर लेते हैं, तभी आपका गेट एग्ज़ाम यानी कि जनरल एबिलिटी टेस्ट का जो पेपर होता है वो चेक किया जाता है। यदि आप मैथमेटिक्स के एग्ज़ाम में फ़ेल हो जाते हैं तो आपका जो गेट का एग्ज़ाम होता है वो भी आपका चेक नहीं होता, उसे भी रिजेक्ट कर दिया जाता है। तो इसलिए आपको मैथमेटिक्स के एग्ज़ाम में पास होना कंपलसरी है। तो साथियों, अगर आप इंडियन आर्मी, इंडियन एयरफोर्स या फिर इंडियन नेवी में ऑफिसर रैंक तक जाना चाहते हैं, ऑफिसर बनना चाहते हैं, तो आप NDA के फॉर्म को ज़रूर भरें और इसके एग्ज़ाम की तैयारी ज़रूर करें।
इसके एग्ज़ाम की तैयारी से रिलेटेड हमने काफ़ी सारी वीडियोस अपने चैनल पर बनाई हुई हैं। उन सभी के लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे और हमारे चैनल पर आपको वे सभी प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, तो उन वीडियो को एक बार ज़रूर देखें, उनसे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। और यदि आपका फिर भी कोई भी डाउट है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिए, हम आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करा देंगे। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।